आप लोगों को दे सकूँ इसलिए आज फिर साथियों आपके सामने में आया हूँ और जैसा कोरोना के इस आफसर पर आप लोगों के लिए एक ही मूल मंत्र बताया है कि हम कोरोना के स्पीरण में लोकडाउन के सावसर पर शोशल डिस्टेंसिक बनाते हुए अपने घर में रहें दिन प्रते दिन आकड़ों में विर्धी हो रही है जैसा कल मैंने आपको कुछ आकड़े बताये थे आज उसी को म कि अभी तक हर्याना के अंदर 13,000 लोगों के पर हम नेगरानी रख रहे हैं और इन 13,000 लोगों में से वर्तमान में 323 लोग ये होस्पिटलाइजड हैं और हमने 694 लोग में सेंपल लिये हैं जो कोरोना पीडित यतने पॉजिटिव पाये गए हैं लोग उनके संपर्क में वारे लोग उन सेंपल में से 543 सेंपल ये नेगरिव आये हैं और 29 सेंपल जो पॉजिटिव आये हैं उसमें से भी 10 लोगों को अभी तक डिशार्ज कर दिया गया है इस परकार मात्र 19 लोग अभी हर्याना में पॉजिटिव केसिस ये रिश्टर हैं एक कस्ताइक बात जो क पता लगा होगा कि दिली में निजामुदिन में जैसा तबलीगी जमात के हज़ारों के संख्या में लोग ये मई महिने के दूसरे सब्ता में एकत्र हुए थे वहाँ पर पॉजिटिव कोरोना कुछ लोग उसमें शामिल हो गए और वो फिर बाद में जैसा पता लगने जिन लोग की जानकरी मिली है हमारे पुलिस विभाग के द्वारा और जो आई भी की सुचनाओं के माद्य हम से उनको जानकरी मिली है 500 से उपर लोग ये हरियाना में भी अलग-लग स्थानों के उपर इस समय जो हमें मिले उनको सब को हमने कॉरंटाइन कर दिया है कोई भी उनमें से अब अपने स्थानों पर मस्जिद में अथवा कहीं होटल में अथवा घर में अपनी इच्छा से नहीं रफ़ाएगा कम से कम 15 दिन का ये समय कुराना के इस पिरिड का जो न्यूंतम समय अलग रहने का होता है उनको अब भीज दिया गया है उनके अपने स्थानो के उपर तो इस प्रकार से ये स्टेप हमने इसलिए उठाया है कि बहुत अधिक कई इसका फैलाव होता है तो एक बहुत बड़ी दर्दनाएक कहनी ये बन सकती है क्योंकि दुनिया में जो बड़े देशों में कोरोना का जो फैलाव हुआ है जब वो चाइना हो स्पेन हो इरान हो इंगलेंड हो इन सब स्थानों पर ये प्रारंबेग बाते ध्यान नहीं दी गई हमने वो प्रारंबेग बाते ध्यान देनी शुरू की है जिसमें से इस देश में भारतवर्ष में और हरियाना में खास करके हम लोग अभी तक उस बचाओ में हैं लेकिन हम लोग इ किसी भी बात के बचाओं में हम लोग आएंगे अब मैं आज विशेश एक बात के उपर आपका ध्यान आक्रशत करना चाहूंगा कि हम लोगों को जैसे करोना के इस समय पर घर में रहने के लिए परिवार में रहने के लिए एक परकार से बात्धे होना पड़ा है किसी की भी तरह चाह नहीं कि इतने लंबे समय तक वो पने परिवार के अंदर रहे आज हम परिवार के साथ रह रहे हैं कोई लोग कुछ लोग परिवार से बाहर भी जो इस मिमारी को दूर करने के लिए वारी सवा कर रहे हैं उसमें काम कर रह hai रास्ठ रक्षक बन बी है कि एक परिवार जादिवारी में रहने वाला हमारा परिवार माता पिता बच्चे हमारे पत्ति पत्नी और और भी बजुरग आदमे भी हो सकते हैं इस परिवार के साथ साथ एक बड़ा परिवार जिसको पूरे ये आपत्ति आई है और हम तो ये समझेंगे कि वसूद है कुटम वकम मानवता को बचाने का विशह है इसलिए इस बड़े संदर में भी बहुत लोग जो है अपने घर से बाहर काम में लगे हैं उनके परिवारों के चिंता भी हम सब को करनी होगी तो इसलिए आज समय इस समय है कि हमको अपने समय को अपने घर में रहकर के हर काम को करते हुए भी किस प्रकार से बिताना है हमें उसकी थोड़ी चंता करनी है हम जीवन में कई बार देखते हैं कि अपने कामों इतने व्यस्त रहते हैं और कभी-कभी तो कहते हैं कि हमारे पास समय ही नहीं है हमें कुछ सम्हालने का समय नहीं हमें अपने जियोंग में कुछ करना चाहते हैं उसके लीज समय नहीं लेकिन चाहिए दुर्भगयrawdę से आया हो दुर्धायवैक किस दन का समय हमको ऐसा मिला है कि वह जो शिकायत है प्रभू से कि परभू मैं कई बार बुरी आदते होती है उन बुरी आदतों को भी छोड़ सकते है बिली पीना छोड़ सकते है सिगड पीना छोड़ सकते है शराब पीना छोड़ सकते है कोई भी बुरी आदत है उसको भी छोड़ सकते है और ये 21 दिन का समय अगर आप किसी बात को छोड़ना चाहते हैं तो आप एकीस दिन को छोड़ना चाहते हैं तो आप एकीस दिन उस बात को छोड़ना चाहते हैं तो आप एकीस दिन उस बात को छोड़कर देखिए वो आपका स्वहाव बन जाएगा तो हमें संयोग से 21 दिन का इस समय मिला है इस 21 दिन के समय को हम लोगों को अच्छे कामों में लगाना है अगर मैं इस काम के लिए अपनी स्वेम की दिंचर्या बताऊं तो मैंने आजकल अपना शारिरिक व्याम ये 45 मिनिट से बढ़ा करके डेड़ घंटा शुरू कर दिया है मैंने अध्यन का चोके बहुत समय मिलता नहीं था अध्यन के लिए अध्यन का काम भी शुरू किया है एक घंटा नियमित मैं अपनी पुस्तक पढ़ने में भी लगाता हूँ और इस प्रकार से बहुत से ऐसे विशह जो शायद बहुत पहले हम करते रहे हैं वो करने के लिए हमें समय मिलता नहीं था लेकिन अब वो समय भी मिलता है जैसे उद्धान के तोर पर मेरा कंप्यूटर पर बैठने का शौक है लगा था कि दिन चरह में संभव होता नहीं था आज कल मैं एग घंटा पूरा समय अपने कंप्यूटर पर भी कुछ अध्यन करने के लिए कुछ अच्छी बातों को सीखने के लिए देश दुनिया में बहुत बड़ा ग्यान पड़ा है उस ज्ञान को समझने के लिए जैसे हमें किताबों का अध्यन आउशक है ऐसे हम कंप्यूटर का भी उप्योग कर सकते हैं तो इसनाते से ये भी हम उप्योग अगर करते हैं तो इसनाते से हम लोग आगे बढ़ सकते हैं आज समय पुराना समय जब याद करते हैं इन सब सुविधाओं के माद्यम से आज उसका हम घर में बैठकर कर सकते हैं. पहले पराने समय में जोइंट फैमिली होती थी. जोइंट फैमिली में के बड़े अपने लाब होते थे. हम परिवार में अब वर्तमान में जितने लोग हैं सब अपने अपने काम में लगे रहते ह हैं एक आंगी परिवार हो गए हैं लेकिन 21 दन का समय ऐसा मिला है परिवार के लोग इकठे बैठकर एक स्थान पर सब बाचित भी कर सकते हैं हम बच्चों को कहानिया भी सुना सकते हैं. घर में बज़ग हैं दादा दादी है नाना नानी है प्राचीन काल में जयसे कहानिय इस परकार हम अपनी रुचि के अनुसार कोई प्रण करना करना चाहता है किसी को अपने पुस्तक पढ़ने मीं रुचि है कुछ बंदु ऐसे होते हैं कि कुकिंघ में रुची होती है अपने परिवार में पत्नी का हाथ बटाने के लिए हम cooking का अपना शौक भी पूरा कर सकते हैं पत्निया भी महरी खुश हो सकते हैं चलो कम से कम पती 21 दिन के लिए cooking के अंदर साथ निभाने लगे हैं उनको थुड़ा रहात भी मिल सकती है उनके मन को प्रसनता भी होगी पती-पत्नी के बहुत से ऐसे विश्य हो वो पूरा करना चाहिए इसका बहुत बड़ा एक लाभं को हो सकता है नई चीजें सिखने के लिए मुझे एक अपना नुभ हो याद आ रहा है यह 1980 की बात है उसमें मुझे एक बात दक्षन भारत जाने का मौका मिला और दक्षन भारत में मैं एक वेफसाय में काम में अपना करता था तो मुझे एरोड सेलम दो ऐसे स्थाने तमिलाड के वहां मुझे रहने का आउसर मेरा लगभग 20 दिन जैसा अब 21 दिन का ये समय है वो भी लगभग 20 दिन का समय मैं होटल में रहता था वहां पर हिंदी की जानकरी लोगों को नहीं थी अंग्रेजी भी कुछ टूटी फूटी कुछ हमको आती थी कुछ वहां के लोगों बोल लेते थे लेकिन फिर भी इच्छा हुई क्यों नहीं इनकी भाषा सेखी जाए तो मैंने उन 21 दिनों में तमिल का ज्यान प्राप्त किया एक दक्षन भारत की भाषा सीखने का अवसर मुझे जो 20 दिन का ऐसा पिरिएट था जब मुझे अकेले रहने का अवसर मिला वो मैं सीखा और आज उसके कारण से तमिल भाषी बहुत से लोग मेरे मित्र बन गए ऐसे कोई भी नई चीज सीखने का सिखाने का इक अवसर है इस अवसर का हम प्योग करें परिवार में इकठे बैठके आनंद लेते हुए भी हम अपने समय का यानि उसको वेतीत कर सकते हैं मैं एक छोटा खेल बताता हूं आपको परिवार के अंदर बच्चे हैं बड़े हैं सब 5-7 लोग हैं मानों मिल करके हम बैठते हैं और हम एक खेल खेल में एक अपनी ग्यान का वरधन भी कर सकते हैं कुछ सिख भी सकते हैं मानों सबके हाथ में हमने कागस पकड़ाया और उस कागस पर कहा कि आप अपनी फेवरेट पांच बातें ये लिखिए किसी को कहा आपने फेवरेट खे सा है वो आप कौंसी युनिवस्ट्री इसко कौनसी को पसंद करते हैं वो आप लिखिए किताब कौन सी आपकी परसिदा है ये आप लिखिए अपना जनम दिल लिखिए एनवर्शिरी के समय कि कुछ घटना है वो लिखी है अगर शादी शुदा लोग है तो इस प्रकार से अगर आप देखेंगे और जब सब काज़ इकठे करेंगे इकठे करके उनका पढ़ेंगे तो मैं आपको बताता हूँ कि ताज्यूब होगा आपको बहुत सी नहीं नहीं जानकारियों का जो सा कर सकते हैं इस प्रकार में त्रो इस समय का उपयोग हम लोग करें इसका बहुत बड़ा लाव यह हम को होने वाला है बच्चों के साथ कहल सकते हैं आगन में खेल सकते हैं अब बच्चों के लिए जब रहाँंगा तो जम बहर बच्चों के पहले तो जाने का उनको अवसर मिलता था, उस अवसर पर बच्ची अपना खुल करके खेलते थे, करते थे, अब उनको घर के अंदर रहना पड़ता है, और घर के अंदर जब रहेंगे, तो उनकी मनस्ति, यह कोई, उनको लगता है कि अभी हम तो expression जो हमको full freedom थी expression की, आज हमको suppression किया जा रहा, दबाया जा रहा है, तो बच्चों का कई विकास रुके नहीं, इसलिए उनको अपने suppression की वज़या है, उनको expression का एक अवसर मिले, तो बच्चों के साथ मिले अठकर के भी हमको अपना जो समय है, वो बिताना चाहिए, उसका भी बहुत बढ़ हमको लाब होगा, और कई बार कुछ कृतियां, कुछ गुण ऐसे होते हैं, बच्चों के भी होते हैं, बड़ों के भी होते हैं, उनकी कुछ कला की, कुछ कविता की, कुछ कहाने की, कुछ पढ़ने लिखने की इस प्रकार के शौक भी होते हैं, जैसा हमने एक प्रियोग श साथ से उनको परितोशिक भी प्रतिन दिया जाएगा यह वने कोविड संगर सेनानी की जो एक वेब साइट बनाई थी उसी में प्रतियोगता का जिकर भी किया था और बहुत सी कृतियां हमारे पास आ रही हैं उनका हम प्रतियोगता में चैन करा करके सौर पैसे लेके हजार में तका आई नाम भी हमने रखा हुआ है लगाता है उनके पास भी बहुत सी कृतियां आई हैं भी मैं उसमें से कुछ कृतियां आपको पड़तर के सुनाता हूँ मनीश जोशी पुतर श्री रविंदर जोशी वार नबर 13 कृष्णा कलोनी नारेंगर जलांबाला उन्होंने कृति भीजी है मुझे और वो कृति है भले ही कुछ दिन तंग रहें पर कोरोना पर जारी जंग रहें आखिर अपनी खातर इतना करना बस परिवार के संग रहें इतना तो सब ढंग रहें बचा जीवन का रंग रहे 21 दिन करो तपस्य ऐसी तपस्या देख कर सारे ढंग रहे बनकर मलंग मस्त रहे घर रहने का वरतना भंग रहे कोरोना जल्दी ही भागेगा सजग समाज का हर अंग रहे अब एक संदेश भी है बच्चे की कृती भी है बहुत अच्छी लगी कि कोरोना को लेकर के हमको एक उपदेश आत्मक बात ये बताई है मनीश जोशी ने तो इस प्रकार से इस बालक की इस कविता को देख करके मुझे लगा कि आपको ये मुझे सुनानी चाहिए एक इसी प्रकार का एक और रचना उल्लिक करना चाहूंगा क्रिशन रागव पूत्र शिरी शिवुचरण सिंग गाउं पालडा जिला गुरुग्रा लिखते हैं गंभीर हो जाए समय रहते परिणाम वरना गंभीर पाएंगे सरकारी आदेशों का पालन हो तो कोरोना से लड़ पाएंगे शाशन पर शाशन गंभीर है अपना क्या हम भी गंभीर हो पाएंगे अब किसी को आजबाए ना बस खुद को ही आजबाए वक्त बड़ा ही नाजुक है अपना रास धर्म निभाए यानि बच्चे इन कविताओं के माध्यम से कितना बड़ा हमको संदेश दे रहे हैं इसके आधार पर ही हमको अपना जिमन को आगे बढ़ाना है और 21 दिन का समय एक सहियम से अनुशाशन से यदि आपने घर में बिताएंगे तो आने वाले बहुत बड़े संकट से हम लोग अपने आपको बचा पा रहे हैं परिवार को बचा लेंगे अपने समाज को बचा लेंगे ये आप से पूरा निवेदन करता हूँ अपने घर में रहते हुए बहुत प्रकार की कथा कहानिया ये भी सब सुनाते हैं एक नौजवान की कहानी मेरे पास आई और वो कल्पना कर रहा है कल्पना क्या कर रहा है कि कोरोना के कारण से किसे एक विक्ति की मृत्ति हो जाती है वो जो मर गया तो मर के परमात्मा के पास गया और भगवान को कहने लगा कि मैं आपसे बड़ा नराज हूँ बड़ा नराज था भगवान से भगवान ने पूछा थे नराज क्यों हो वो आदमी बोला कि मैं वहां करोना से मर गया और आप बचाने भी नहीं आए भगवान का एक प्रकार साथ भगत था तो उसको अपने भगवान पर ये रोश हुआ कि मैं वहां करोने से मर गया हूँ आप मुझे बचाने नहीं आए तो भगवान ने कहा करे मूर्ख कितनी बार तो आया था भगवान सीधा सीधा नहीं आता भगवान अलग-अलग रूप में आता है वो कहता कितनी बार तो आया था कभी पुलिस वारा बनके कभी डक्टर बनके कभी सफाई करमचारी बनके कभी कुछ और बनके वीडियो से आया, फोन से आया, टीवी से आया और जहां-जहां से आ सकता था आया, पर मूर्खानंद तू नहीं माना और जहां नहीं माना तो फिर यह हाल हुआ अब तो कोई अर्जुन तो था नहीं कि मैं स्वयम परगट हो जाऊ ते ले सामने तो जैसा था, मैं समझ जाता तो मरता नहीं, अबले एक कहानी है लेकिन इस कहानी के माध्यम से एक सीख भी मिलती है और एक जिसने भी कहानी बनाई होगी उसका अपना एक बौध्धिक उसकी क्षमता भी ये निकलती है ये बनती है, तो इसलिए मित्रो हम लोग घर में बैठ करके इन सब बातों को और आगे बढ़ाएं जगड़े और परिवार में बहुत मज़ूर्ग लोग उस पर प्रशार भी होते हैं हम उनको भी निप्टा सकते हैं बैठ करके साथियों से पाचीत कर सकते हैं हमारे परिवार में कोई वृद्ध है वृद्ध को जब अकेला पनमेसूस होता तोड़ा उसका वड़ा कस्ठ होता है आज हम उसके मन की बातें भी सुन सकते हैं और किवल बातें ही सुने ऐसा नहीं उनके अनुभव पुराने अनुभव आकर जब कभी वो अपने यूओ आवस्था में थे उस यूओ नवस्था में उनके कीवे काम बहुत अच्छे अनुभव, भले वो पढ़े लेके कम होंगे, लेकर अनुभव की वातें बहुत अच्छी उनके समय की हमको मिलती हैं, मैं फिर से एक अपना विशय अपना किसा सुनाता हूँ, मैं जब 27 वर्ष का था, तो घर से 27 नहीं, उस समय मेरी आयू त मात्र 18-20 वर्ष की थी, जब मैंने अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ करके, और दिल्ली में वेपार करने के लिए मैं चला गया, तो मारे दादा जी, उस हमाने अपना काम काज करते थे, अपना वेपार करते थे, उसमें से उन्होंने बताया, कि बेटा एक काम करना है, त करते समय बहुत सी कठाई यहाएंगी, एक बात का ध्यान रखना, तुमारे पास जितनी अपनी पूंजी है, उतनी ही पूंजी बाजार से उठाना, उधार लेना, इससे ज्यादा मत उठाना, कभी भी संकट आ सकता है, अब ये ज्यान उनको था, जो हमको इतने वर्षों त बना कोई भी, चाहे वेफसाइक संग्ठन हो, चाहे वो द्योग हो, चाहे वो सरकार हो, कोई भी संग्ठन हो, उस सीमा को अगर पार करेगा, तो उसको हमेशा नुकसान होगा, ये बात, आज से, मानो लगभग, 40 वर्ष पहले, हमारे दादा जी ने हमको बताई, कोई उनको था, तो ऐसे ग्यान की बाते भी, हमको उन अपने प्राने लोगों से बैठ करके, और ये जरूर सुननी चाहिए, इस परकार का अगर हम लगातार ये काम करते रहेंगे, तो निश्य रूप से, हम अपने परिवार के अंदर, अपनी आद्तों को भी अच्छा कर पाए पाएंगे, और अपने इस विश्य को भी बढ़ा पाएंगे, आज मैं किवल इतना ही विश्य आपके सामने रखना चाहता हूं, कि बहुत से ऐसे अभी अवसर और आएंगे, जिसमें हमको सावधानी बतनी होगी, और जैसा प्रदेश के नाते हम सोचते हैं, कि प्रदेश क मैंने भी कम होगा, बहुत लोग तो कहते हैं कि आगे आने वाले दो मैने तीन मैने तक भी इसकी समस्या बनी रहेगी, और उसके कान से मैं प्रदेश के सब लोगों से आवान करता हूं, और आवान इस बात का करता हूं, कि हम लोग यह जो हमने करोना रिलीव फंड बनाया ह एक निवेदन हमने अपने करमचारी सरकारी करमचारी उसके किया था, कि वो अपनी सेलरी का, बेसिक सेलरी का कुछ प्रतिशत अवश्य इसमें योगदान करें, उसके लिए हमने एक पोर्टल बनाया है, और उस पोर्टल के माध्यम से हर करमचारी को कहा है कि अपनी भीबार लोगों का इस समय तक यो्गदान उसका फार्म भरा जा चुका है जो लगभाका इस समय तक 24 क्रोड रुपैसे उपर जिसकी राशी हो चुकी है और बहूत से लोगों ने अभी भी आयं का है कि इस समय का और दो दन क्यों के कल उसका आखरी तारिक है लोग इनका किसकी दो दिन और बढ़ाने चाहिए बहुत से लोगों को उसका पोर्टल की जानकरी थी नहीं जिनको आज ही जानकरी मिली है तो बहुत से बोर्ड कार्परेशन युनिवस्ट्री के हमारे एंप्लाइज ऐसे बहुत से एंप्लाइज हैं जिनके लिए आज से हम और विवस्टा करेंगे ताके वो भी उसके अंदर अपना योगदान करें अब इस राशी का खर्च हमको प्रदेश के हित में ही करना है जैसा के अंदर सरकार ने बहुत सी योजनाय लागू की हैं एक लाख सतर हजार क्रोड रुपे की एक पैकेज ये सरकार ने गोषित किया है जिसमें गरीब परिवारों के लिए जिसमें चिकित्सा और अर हमेडिकल के जो काम में लगे उए ऐसे हमारे करमचारी बंद हो उनके लिए ऐसी गरीब परिवारों के लिए बहुत से आइसे विश्शय उस दिन गोशना की गे थी जिसका हम को सधा लाब अभी तक लगभग धाई सो क्रोड रुपया ये जा चुका है आगे लगातार वो भी जाता रहेगा और हम इस महिने का पंदरा सो क्रोड रुपया का हमारा जो बजट है वो इसकंदर खर्च होने वाला है एक और गोशना मैं करना चाहता हूँ कि जैसे हमारे सरकारी जितने भ कारने उसका एक घुशना की है उसके बीमा की एक बीमा की राशी उनको मिलेगी 90 दिन तक प्रावधान लागू रहेगा मैं आज ये घुशना करना चाहता हूँ कि जिन लोगो केंदर सरकार के इस घुशना से लाब होगा कुछ लोग ऐसे होंगे जो उसमें से बाहर रह जा है तो ऐसे सब लोगों के लिए हमने जो गुशना कर नी है उसमें इसी自己 कहार करके प्राइवेट डॉक्टर्स प्राइवेट हस्टालों की डॉक्टर्स हैं उनकी नर्सिज हैं प्रामेडिक्स हैं हाँ वह Software करमचारी अन्य करमचारी है तो ऐसे लोगों के लिए जैसा पहले हमने गुशना करके बताया था कि डॉक्टर्स के लिए 50 लाख रुपए, नर्सिस के लिए 30 लाख रुपए, परामेडिक्स के लिए 20 लाख रुपए, और अन्य चतुर्त शिरनी के करमचारी, सभाई करमचारी आदी, उनके लिए 10 लाख रुपए, ये गुशना प्रफिटल है उसमें रफर करना चाहिए इसी प्रकार जो हमारे पुलिस सुरक्षा कर्मी लगे हैं ऐसे सुरक्षा कर्मी भी यदि इस कोरोना की चपेट में कोई किसी दुर भागे कान से आ जाता है उनके लिए भी हम 30 लाग रुपया एक्स ग्रेशिया उनके लिए भी घु जिन किसानों ने अपना रिण वापिस करना था जो सौफ्ट लोन होता है फसली रिण उसको पंदरा अप्रायक तक उनने वापिस करना था अब उनकी तिथी जो है वो बढ़ा करके और 30 जून कर दी गई है इसलिए 30 जून तक वो अपने पैसे को रिण को वापिस कर सकते है ताके उनको जो इंट्रेस्स सवेंशन है उस पीरिड का उनको केंदर सरकार का और प्रदेश सरकार का ये मिल सकेगा इसलिए उसके रिण की भी अवधी ये बढ़ाई जाती है अंत में मैं आपसे अपील करता हूँ कि आप इन सबातों का ध्यान रखें और कोई भी कारण हो बिना करण से घर के बाहर नहीं निकलना है मैं अंत में दो पंक्तियां दुराना चाहूंगा गुलजार की शायर के एक मसूर शायर हुए गुलजार उनकी पंक्तियां याद आ रही है बेवजा घर से निकलने की जरूरत क्या है बेवजा घर से निकलने की जरूरत क्या है को मालूम है बाहर